नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। बीपीएससी के पूर्व सचिव, पूर्व परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार, जो कि वर्तमान में lakhisarai के डीएम हैं, कल एक दुर्घटना में बाल बाल बचे। और ये दुर्घटना तब हुई जब वो ओवरलोडेड बालू के ट्रक की चेकिंग कर रहे थे। आपको बता दें कि ओवरटेक करके उनके इनोवा गाड़ी में, जो कि सरकारी गाड़ी होती है जिलाधिकारियों की, उनमें टक्कर मारी गई। हालांकि अमरेंद्र कुमार बाल बाल बच गए। आज ये खबर सभी समाचार पत्रों पर मुख्य पृष्ठ पर दिया गया है। आपको हम बता दें, जो खबरें निकल के आ रही हैं उसके मुताबिक lakhisarai में अवैध बालू खनन और ओवरलोडिंग रोकने की बड़ी चुनौती बनी हुई है। गुरुवार की रात बालू ओवरलोड ट्रक ने शहर के कबैया थाना क्षेत्र अंतर्गत बाईपास रोड स्थित पचना रोड चौराहे के नजदीक जिलाधिकारी अमरेंद्र कुमार के सरकारी इनोवा वाहन बी आर तिरपन C double zero double one को ओवरटेक करने करके टक्कर मार दी। इसमें डीएम बाल बाल बच गए। डीएम के अंगरक्षक ने जब बालू लोड ट्रक को रोकने का प्रयास किया तो उसे भी ठोकर मारने का प्रयास करते हुए फरार हो गया। डीएम के साथ उनकी एस्कॉर्ट टीम नहीं थी। डीएम के वाहन में टक्कर मारने के बाद ट्रक लेकर चालक पतनेर रोड में भाग गया। उधर lakhisarai के dm Amrendra Kumar ने कहा कि गुरुवार की रात पटना से लौटने के दौरान एक बालू ओवरलोड ट्रक को हमने जांच के लिए रोकने का प्रयास किया, लेकिन ट्रक चालक मेरी गाड़ी के पीछे टक्कर मारकर पतनेर रोड में भाग गया, जिसके बाद में जब्त कर लिया गया ट्रक को। ट्रक का नेम प्लेट खोलकर चालक फरार हो गया। ये देखिए कि चालक ने डीएम साहब की गाड़ी को ओवरटेक करके धक्का मारा, डीएम साहब बाल बाल बचे। उनके बॉडीगार्ड ने जब रोकने का प्रयास किया तो उसे भी ठोकर मारने की कोशिश की गई और ट्रक भगा ले गया। और जहां पर ट्रक ड्राइवर ने छोड़ा उसका नेम प्लेट, नंबर प्लेट जो है वो भी खोलकर साथ में ले गया। यानी कि देखिए, बिहार में जो है बालू माफियाओं की जो करतूतें जो हैं वो सर्वव्यापी हो गई है और वो किसी से नहीं डरते। आपको पता ही होगा, पिछले साल ही आ, मनेर इलाके में आ, गैंगवार हुआ बालू के अवैध खनन के माफियाओं के बीच में। पुलिस पर भी फायरिंग हुई। पुलिस के बड़े अफसर जब उधर चेकिंग में गश्ती में गए थे तो उन पर भी फायरिंग की गई। और ऐसे ही हालात हुए हैं lakhisarai जिला में, जहां पर dm Amrendra Kumar के द्वारा जब ओवरलोडेड बालू के जांच के लिए रोकने के लिए कहा गया तो उनकी गाड़ी को ओवरटेक करके उनमें टक्कर मारी गई, जिनमें डीएम साहब बाल बाल बचे। और उनके जब बॉडीगार्ड के द्वारा ट्रक को रोकने की कोशिश की गई तो उसे भी कुचलने का प्रयास किया गया। हालांकि इस मामले में कि कोई भी घायल या क्षति नहीं पहुंचा है, केवल गाड़ी को क्षति पहुंचा है।
लेकिन बता दें कि बालू माफियाओं के हौसले काफी बुलंद हैं। आपको बताते चले कि lakhisarai के जो डीएम है अमरेंद्र कुमार लंबे समय तक बीपीएससी में परीक्षा नियंत्रक सचिव के पद पर रहे और पिछले साल ही जनवरी में उनका तबादला बीपीएससी से lakhisarai डीएम के रूप में कर दिया गया। आ, बता दें आपको हम कि आ, ये घटना जो है वो बड़ा ही सीरियस है और सरकार को, एडमिनिस्ट्रेशन को, जितने भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उन्हें बालू माफियाओं और बालू के अवैध खनन, इसके साथ साथ ओवरलोडिंग जो उसका ट्रांसपोर्टेशन होता है उस पर भी ध्यान देने की जरूरत है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।